बारह जून की सुबह करीब आठ बजकर चालीस मिनट पर सीतामढ़ी के सोनबरसा में नेपाल बॉर्डर इलाके के जानकी नगर गांव के पास Nepal Police ने अंधाधुंध फायरिंग की थी। इसमें चार लोगों की गोली लगी थी, जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई थी। इस बीच Nepal Police ने लगन राय नाम के व्यक्ति को बंधक बना लिया था, जिसे अब छोड़ दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार जिस लड़की की मौत हुई थी, उसके परिजन धरने पर बैठ गए थे और मृत व्यक्ति का दाह संस्कार करने से इनकार कर दिया था। इसके बाद नेपाल प्रशासन और सीतामढ़ी के स्थानीय प्रशासन के बीच बातचीत हुई और हिरासत में लिए गए लगन राय को रिहा किया गया। स्थानीय प्रशासन की नेपाल पुलिस से बातचीत के बाद ये हल निकला है। बता दें कि शुक्रवार को इस घटना पर बिहार के सीतामढ़ी के पुलिस अधीक्षक अनिल कुमार ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी थी। रिपोर्ट के मुताबिक नेपाल के सुरक्षा बलों द्वारा हिरासत में लिए गए लगन राय नाम के व्यक्ति की रिहाई के लिए बिहार सरकार के अनुरोध पर भारत सरकार और नेपाल अथॉरिटी के संपर्क की भी बातें सामने आई हैं। बता दें कि इस मामले में एसएसबी के डीजी कुमार राजेश चंद्रा, सीतामढ़ी के डीएम अभिलाषा कुमारी शर्मा और एसपी अनिल कुमार ने इसे स्थानीय मुद्दा बताया था और इसका सीमा विवाद से कोई नाता न होने की बात कही थी। इस घटना में Nepal Police ने 18 राउंड फायरिंग की थी। घटना से पहले भी दो बार Nepal Police ने लोगों को खदेड़ा था। तीसरी बार भारतीयों पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। एसएसबी के डीजी राजेश चंद्रा ने कहा कि घटना नेपाल क्षेत्र के अंदर हुई है। अब स्थिति पूरी तरह सामान्य है। हालांकि दोनों ओर से बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स तैनात है। इस मामले में जो जानकारी सामने आ रही है उसके अनुसार नेपाल पुलिस की ओर से 18 राउंड फायरिंग की गई। इसमें जानकी नगर टोला लालबंदी निवासी नागेश्वर राय के 25 वर्षीय पुत्र विकेश कुमार की जान चली गई। वहीं विनोद राम के पुत्र उमेश राम व सहोरवा निवासी बिंदेश्वर शर्मा के पुत्र उदय शर्मा घायल हैं। सीतामढ़ी के डीएम अभिलाषा कुमारी शर्मा ने एसपी अनिल कुमार और एसएसबी के अधिकारियों को बॉर्डर के हालात पर नजर रखने को कहा है। मिली जानकारी के अनुसार घटना से पहले भी दो बार Nepal Police ने लोगों को खदेड़ा था। तीसरी बार भारतीयों पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। दरअसल कोरोना वायरस के संक्रमण के खतरे को देखते हुए अभी भारत नेपाल बॉर्डर सील है। आवाजाही बंद होने के बावजूद सीतामढ़ी जिला निवासी लगन राय अपने पुत्र के साथ किसी महिला रिश्तेदार से मिलने बॉर्डर पर गए थे। इसी क्रम में Nepal Police उनको बॉर्डर से भगाना चाह रही थी। कहा जा रहा है कि पिता पुत्र ने थोड़ी देर की मोहलत मांगी तो एपीएफ नेपाल सशस्त्र प्रहरी बल ने उनके लड़के पर लाठी चला दी। लगन राय को घसीटते हुए बॉर्डर से 100 मीटर दूर ले गई और उसको बंधक बना लिया।
ग्रामीणों की माने तो नेपाल पुलिस की हरकत देखकर बॉर्डर पर क्रिकेट खेल रहे कुछ युवकों और खेतों में काम कर रहे लोगों ने इस कार्रवाई का विरोध किया। इसके बाद नेपाल पुलिस ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। हालांकि नेपाल पुलिस की ओर से कहा जा रहा है कि उन्होंने अपनी सुरक्षा में फायरिंग की है। उनका आरोप है कि भारतीय उनकी बंदूक छीनना चाह रहे थे। नेपाल पुलिस उनको तस्कर भी बता रही है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।